जो विश्य में एक इतिहास रचेगा शी अयोध्यार्हाम जो कि वैकुंट का हिर्दय कहा जाता है आज अत्यंत प्रफुलित है आज उल्लास चारो ओर आज आनंद चारो ओर क्यों नहों भगवान शीराम पधारे हैं भगवान शीराम प्राण पतिश्चित होने जा रहा हैं भगवान शीराम की उस मूर्दी में जो इस वक्त थोड़ी ही देर बाद आप देखेंगे कि कमल पत्र पर वो विराजमान खड़े भक्तों को दर्शन देंगे नव्य और भव्य रूप में साथी साथ पुराने रामलला विराजमान भी अपने सोरूप में सुर्ण सिंगास पर भक्तों को दर्शन देंगे वो दिव्य दर्शन जिसके लिए सभी की आँखें तरस रही थी दिव्य चण योगांतकारी चण प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी पहुच चुके हैं गर्वग्री में प्राण प्रतिष्ठा होनी है भगवान शिरिराम के बालमूर्थ के बाल विग्रह की इन चणों को अगर देखें तो प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी समूची सनातन संस्कृति के बिंब के रूप में करतब्य परायन स्वरूप में धर्म परायन स्वरूप में 140 करोड देशवासियों के प्रत्दिध के रूप में तेज तप और तपश्यर्या के पर्याय के रूप में भारत भारतियता के अग्रदूप के रूप में और साथ ही साथ सनातन संस प्रदर्शन के आज दिन को पुरी दुनिया साक्षी हो रही है और अगर देखें तो लिश्चित तोर से जिस तरीके से प्रधानमंत्री जी पहुचे हैं कहा जा सकता है कि वह शंकर का तेज लिए आता है सत्यस्तनातन शाश्वत का वह वेग लिए आता है माथे पर अपने त्रिपुंड सजाकर जगत गुरु भारत का संदेश लिए आता है और वह संदेश है वह सुधयव कुटुमबकम का वह संदेश है सर्वे भवंत सुखिना का वह संदेश है क्रवंतो विश्वमाद्यम का वह संदेश है वयम राष्टे जागरे आम पुरोहि में अयुद्या में दिव्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व् बाल मूर्त विग्रह के सामने अजय जिस तरह से आब ये अद्भुत द्रिश्ट देख रहे हैं सुनील शास्त्री जी इस वक्त प्राणपतिस्ठा के लिए संकल्प कराते हुए और प्रधान मंत्री एक तरह से प्राणपतिस्ठा के संकल्प के बाद जो छे ग्रिहस्त हैं वो इस प्राघास